विराट के सामने आ जाएगा सई काफी परेशान होती है तो पहले याँपर विराट उसे पूछने जाता है लेकिनों काफी परेशान हो जटर के सई और तुने और देवी ने ही सिफ नोटिस किया चाया कि मैं परेशान हूँ तो भी विराट उसके लिए पानी लेने के बाहर जाता है और देवयानी के इंटरी होती है देवयानी को सब पता होता है सही उसे सब कुछ पता देती है कि वो सीवानी को और राजी को एक बार फिर से मिलाना चाहती है और देवियन के मुझसे ये सब कुछ जल्दी जल्दी में निकल जाता है क्योंकि सिवानी आउदास होती है और सिवानी को पता सल जाता कि मतलब सही मुझे वर उसको मिलाने की कोशिश कर रही है विराड को भी विराड भी सब को सुन लेता है और शॉक्ड हो जाता है कि पता नहीं वो अपने अगाम सी काम क्यों नहीं रखती है तो ही देखने को मिलता है कि यहां पर पहुंच जाती है और सही वी राजियु से मिलने के लिए उसने काफी अच्छा सरप्राइस प्लान किया और वो उस पर काफी नाराज की जताते नजर आती है इसके बाद नहीं हाँ पर वो कहता है कि मैं कमिट्मेंट से डर गया था और बुरी तरह से परिशान हो गया था इसलिए मैं भाग गया मैं बुजदिल था लेकिन मेरी आए के जाने के बाद अपने की अपनी कहोना कितना जरूरी होता है इसके बाद सही कियती है कि तो फिर आप पर वो क्यों यकिन करेगी और इतने सालों बाद तो क्यों ही कोई आप पर विश्वास करेगा जिसलिए वी राट के एंड़ी होती है और उसे मुक्ता मार देता है तो वहीं देखने को मिलता है कि वो सही को लेकर चला जाएगा और राजी यहाँ पर शोग्ड हो जाता है कि अब पता नहीं सिवानी को कैसे मना एमिना है तो वहीं देखने मिलता है कि सिवानी से अभी भी बहुत प्यार करता है और उसने आज तक कभी शादी नहीं की है यानि कि उसके दिल में भी सिवानी के लिए जगे जरूर है तो वहीं सीवानी भी उसके लिए परिशान है यानि दोनों भी एक दूसरे से प्यार करते हैं और अगर इसे गिल्ट में अगर जिंदी के गुजार देंगे तो इससे बेटर है कि उन दोनों को मिला दिया जाए और सही उन दोनों की शादी का फैसला करेगी और विराट का भी वाइनली शादी का फैसला होगा अब देखते ही विराट इन दोनों का साथ तो देगा ही लेकिन घर में कौन सा तुपान आता है